आज दुनिया की मशहूर शिक्षा है। मुझे नहीं पता कि ये मुंबई में कितनी मशहूर है, पर पश्चिम में ये चीज़ें बहुत मशहूर हो गई हैं। कोई आपसे कहता है इस पल में जियो, कोई आपसे कहता है बस छोड़ दो, सब ठीक हो जाएगा। यानी कोई और आपके जीवन की देखभाल कर रहा होगा, तभी आप सब छोड़ सकते हैं। <laughs> कोई आपसे कहता है एक बार में बस एक काम करें, ऐसे नहीं। देखिए, ये सभी पिछड़ी हुई शिक्षाएँ हैं, यानी इनमें से एक दो को देखें, आप छोड़ ही क्या सकते हैं मुझे बताएँ। सब कहते हैं बस छोड़ दो, भगवान करेंगे।
Well, life has not really gotten you yet, that's why you're talking this language.
खैर, जीवन ने अभी तक आपको झकझोड़ा नहीं है, तभी आप ऐसी भाषा बोल रहे हैं। आप सपनों की दुनिया में जी रहे हैं। जब जीवन वाकई झटका दे तब आपको पता चलेगा कि आप कुछ छोड़ नहीं सकते, आपको मैनेज करना होगा। आज आप अपना बिजनेस छोड़ दें, देखें क्या होता है, या कुछ नौटंकी करके देखें। आज गाड़ी चलाते समय बस छोड़ दें, लगता है कई लोग छोड़ चुके हैं। बस छोड़ कर देखिए, या तो आप मरेंगे या कोई और। अब ये लोकप्रिय शिक्षाएँ जो दुर्भाग्य से लोकप्रिय हो गई हैं, इन्होंने मानवता को बड़े पैमाने पर बिगाड़ा है। मुझे, मुझे हाल ही में अमेरिका में एक समूह मिला। वे कट्टर इसी पल में जियो वाले लोग थे। मैं आपसे पूछ रहा हूँ, क्या आप कहीं और हो सकते हैं? मुझे कहीं और रहकर दिखाइए प्लीज। क्या आप में से कोई इस पल के अलावा कहीं और हो सकता है? मैं पूछ रहा हूँ। आप हो सकते हैं? क्या आप अभी यहाँ के अलावा कहीं और हो सकते हैं? नहीं। फिर आपको ऐसी शिक्षा क्यों चाहिए? वे आपको बताने की कोशिश कर रहे हैं कि बीते हुए या आने वाले कल के बारे में मत सोचिए। ऐसा होगा अगर हम आपका आधा दिमाग निकाल दें। अगर मैं आपका आधा दिमाग निकाल दूँ तो आप बीते हुए या आने वाले कल के बारे में सोच पाएँगे? बस इस पल में जियो। ये हो रहा है क्योंकि लोगों को एक जगह चैन से बैठना भी नहीं आता, ठीक है?
तो लोग ऐसे उपाय खोज रहे हैं। शंकरन पिल्लई ने अमेरिका में एक फार्मेसी खोली और एक दिन उसे कोई काम था, कोई छोटा काम जो उसे करना था। तो उसने अपने किशोर बेटे से कहा, प्लीज़ एक घंटे के लिए दुकान की देखभाल करो, मैं आता हूँ। लड़के ने कहा, कोई बात नहीं डैड। तो वो बाहर गया। एक घंटे बाद वो वापस आया। जब वो वापस आया तो दुकान के सामने एक आदमी था जो खंबे को गले लगाकर खड़ा था। उसकी आँखों की पुतलियाँ ऊपर चढ़ रही थीं और वो बिल्कुल पागल लग रहा था। शंकरन ने उसे देखा कि वो आदमी दुकान में जाना चाहता है या दुकान से आ रहा है, कुछ पता नहीं। तो उसने उसे देखा और अंदर जाकर अपने बेटे से पूछा, वो आदमी कौन है जो इस तरह खंबे को गले लगा रहा है? क्या वो हमारा कस्टमर है? लड़के ने कहा, हाँ डैड, वो हमारा कस्टमर है। तुमने उसे क्या दिया? ओह, उसे काली खांसी थी, तो मैंने उसे जुलाब की दवाई दी और उसे यहीं पर गोलियाँ खिला दी, सारी गोलियाँ। उसने कहा, क्या काली खांसी के लिए तुमने उसे जुलाब की दवाई दी? क्यों? अरे डैड, उसे देखिए, क्या अब उसमें खांसने की हिम्मत है?
There are solutions and solutions <laughs> but is it really a solution? That's a question.
तो कई तरह के समाधान हैं, पर क्या ये वाकई समाधान है? सवाल यही है। तो अब क्योंकि आप एक जगह पर शांति से नहीं बैठ सकते, तो कोई कहेगा इस पल में रहो, अतीत के या भविष्य के बारे में मत सोचो। मुझे बताएँ, क्या आप खुद को इंसान कह सकते हैं? अगर आप ना अतीत को याद रखते हैं और ना ही भविष्य की कल्पना करते हैं, क्या आप एक पूर्ण जीवन हो सकते हैं? मैं पूछ रहा हूं। आप एवोल्यूशन के स्तर में पीछे जाना चाहते हैं क्योंकि आप अपनी बुद्धि को संभालना नहीं जानते। यही मनुष्य की सबसे बड़ी समस्या है। उनकी बस यही समस्या है। आप इसे हजारों नाम दे सकते हैं,
But the only problem is you do not know how to handle your own intelligence, isn't it?
पर इकलौती समस्या ये है कि आप अपनी बुद्धि संभालना नहीं जानते, है ना? आप देखेंगे, अगर हम आपका आधा दिमाग निकाल दें तो आप शांत हो जाएँगे, हाँ या ना? पर मैं पूछ रहा हूं, क्या ये कोई समाधान है? क्या ये कोई उपाय है कि आपका आधा दिमाग निकाल दिया जाए? यानी मुड़कर अतीत में देखने और भविष्य में देखने की आपकी क्षमता को ही निकाल देना। अगर आप ये क्षमता हटा दें तो शायद आप शांत हो जाएँगे, पर इससे क्या हासिल होगा?
मुझे पता है कि आज कई लोग ये बातें कर रहे हैं, शांत होना या मन की शांति ही आपके जीवन का परम लक्ष्य है। यहाँ तक कि ये नाम के आध्यात्मिक शिक्षक और लीडर्स भी कह रहे हैं, मन की शांति ही परम लक्ष्य है।
Even the so-called spiritual teachers about saying, mind is
आप अपना दिमाग लगाइए और बताइए, क्या आप आज रात खाने का मजा ले सकते हैं? अगर आप शांत नहीं हैं, अगर खुश नहीं तो कम से कम आपको शांत तो होना चाहिए खाने का मजा लेने के लिए, है ना? क्या आप घर ड्राइव करने का मजा ले सकते हैं अगर आप शांत नहीं हैं? क्या आप अपने आसपास के लोगों का या फिर अपने काम का आनंद ले सकते हैं अगर आप शांत नहीं हैं?
Can you enjoy the work that you do
मैं पूछ रहा हूं, अगर आप खुश या आनंदित नहीं हैं तो आप कम से कम शांत तो हो, है ना?
not able to be joyful or ecstatic at least?
तो मैं आपसे पूछ रहा हूं, क्या यह जीवन की बुनियादी जरूरत है या यह जीवन का परम लक्ष्य है? हम्म? ये सबसे बुनियादी जरूरत है, पर अब लोग शांति को स्वर्ग भेज रहे हैं, कह रहे हैं शांति जीवन का परम लक्ष्य है, ऐसे लोगों को कब्र में ही शांति मिलेगी। जो चीज आपको नहीं मिलती वो एक स्वर्ग की चीज बन जाती है। आज आप शांति कहें तो लोग कहते हैं दिव्य शांति, आप प्रेम कहें तो लोग कहते हैं दिव्य प्रेम, आप आनंद कहें तो लोग कहते हैं दिव्य आनंद।
Today if you say peace, if you say love, if you say bliss, divine bliss. These are all things human beings are capable of, isn't it?
मनुष्य इस सब के काबिल है, है ना?
To be
शांत रहना, खुश रहना, प्रेममय होना, आनंदित होना, ये सभी इंसानी गुण हैं, हाँ या ना?
to be loving.
अगर आप चाहें तो आप शांत हो सकते हैं, आप प्रेमपूर्ण और आनंदित हो सकते हैं, पर इन सभी चीजों को स्वर्ग में एक्सपोर्ट किया जा चुका है।
Willing, peaceful, you can be loving, but all
तो
these complicated teachings.
इन सभी शिक्षाओं के कारण ये सरल पहलू जटिल हो गए हैं। मैं कह रहा हूं, शिक्षा चाहे कहीं से भी आए,
It doesn't matter where the teaching comes from, whether it comes from me or somebody else.
चाहे वो मेरी शिक्षा हो या किसी और की, उसे एक तरफ रख दीजिए। बस अपनी बुद्धि लगाएं। आप मेरी बुद्धि नहीं लगा सकते, ठीक है? आप शायद मेरे ज्ञान का इस्तेमाल कर सकते हैं, पर आप मेरी नहीं, सिर्फ अपनी बुद्धि लगा सकते हैं। तो अपनी बुद्धि के साथ प्रयोग करें।
So with your intelligence, experiment,
अगर ये मददगार हो तो करते रहिए, अगर मददगार ना हो तो इसे कल सुबह छोड़ दें। इसे एक और दिन जारी रखने की जरूरत नहीं है, पर पहले ये तय कीजिए, आप सांत्वना खोज रहे हैं या समाधान खोज रहे हैं। अगर आप सांत्वना खोज रहे हैं तो किसी भी चीज में विश्वास करें, ये काम करेगा, समझे?
मान लीजिए कि जीवन का स्रोत इस बल्ब में है और हर दिन ऐसा कीजिए, ये काम करेगा। आप जो कर रहे हैं वो बस एक सस्ता मनोरोग इलाज है।
Yes, you're trying to manage your psychological space with something, using an anchor outside.
हाँ, आप बाहर से मदद लेकर अपनी मानसिक हलचल को मैनेज करने की कोशिश कर रहे हैं। ये ठीक है, मैं ये नहीं कह रहा कि ये गलत है। अगर आपको ज़रूरत है तो आप ऐसा कर सकते हैं, पर अगर ये आपकी ज़रूरत नहीं है, अगर आप जीवन का परम समाधान चाहते हैं तो आपको किसी और चीज़ की ज़रूरत है जो ऐसी लोकप्रिय शिक्षाओं से नहीं मिलेगा। आपको जीवन के एक आयाम से दूसरे आयाम में ले जाने के लिए एक शक्तिशाली बल की ज़रूरत है। तो जब ऐसी ज़रूरत महसूस हो, जब ऐसी तड़प हो, तभी आपको अध्यात्म की तलाश करनी चाहिए, वरना बस बस कुछ कर लीजिए, पहाड़ पर चढ़ जाइए, ये काम करेगा, मैं बता रहा हूँ, आपका आत्मविश्वास बढ़ जाएगा। हाँ, पहाड़ पर चढ़ें, समुद्र में तैरें, ये सब चीज़ें आपके आत्मविश्वास को मजबूत बनाएंगी। या किसी चीज़ में विश्वास करें, पर आप हासिल क्या करना चाहते हैं, आपकी ज़रूरत क्या है, ये आपको ही देखना होगा। क्या आपको परम तत्व जानना है या आप सिर्फ अपने मानसिक नाटक को मैनेज करने की कोशिश में हैं? सबसे पहले आपको ये फर्क करना होगा। पर आपके मानसिक नाटक को सिर्फ अंदर से ही मैनेज किया जा सकता है। शायद आप मानते हो कि आप बाहर से मदद ले रहे हैं, पर वाकई आप सिर्फ भीतर से ही मैनेज कर सकते हैं, क्योंकि ये वो भूत है जिसे आप बनाते हैं। आप इसे बाहर से नहीं मार सकते। तो सभी शिक्षाएं छोड़ दें, आप ठीक हो जाएंगे।